Hello everyone, myself Ashish Kumar and I welcome you all in this video. आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास सेवन का चैप्टर नंबर टू जो कि है Nutrition In Animals, पूरे चैप्टर को वन शॉट में कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हम लोग चैप्टर वन में देखे थे जो कि हम लोग का था Nutrition In Plants, उसमें प्लांट्स का न्यूट्रिशन के बारे में हम लोग देखे थे। तो प्लांट्स क्या होता है, अपना खाना खुद बनाता है by the process of photosynthesis, लेकिन एनिमल्स ऐसा नहीं कर पाता है, ठीक है। एनिमल्स को खाना कहाँ से मिलता है, तो एनिमल्स को खाना प्लांट से ही मिलता है। देखिए बताया जा रहा है animals get their food from plants, ठीक है। तो इसको दो तरीके से मिलता है, या तो वो डायरेक्टली प्लांट को खा जाए या फिर इनडायरेक्टली वैसे एनिमल को खाएगा जो कि प्लांट को खाता है। यही सब बात बताया जा रहा है। फिर देखिए some animals can eat both plants and animals, ये आप जानते हैं, ठीक है। Recall that all organism including humans, तो जितना भी ऑर्गेनिज्म होता है, ह्यूमन बींग्स या फिर जो भी है, उसको फूड का ज़रूरत पड़ता है। और फूड क्यों ज़रूरत पड़ता है, ग्रोथ के लिए, बॉडी ग्रोथ के लिए, रिपेयर और प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, क्योंकि फूड से ही एनर्जी मिलता है, ठीक है। तो एनिमल न्यूट्रिशन में क्या-क्या होता है वो बताया जा रहा है। एनिमल न्यूट्रिशन में क्या-क्या आता है, सबसे पहले न्यूट्रिएंट का जो ज़रूरत है, ठीक है, उसको कैसे लेगा, ठीक है, और उसको यूटिलाइज कैसे करेगा, ये सब हम लोग का एनिमल न्यूट्रिशन में आता है, ठीक है। तो एनिमल न्यूट्रिशन में सबसे पहले जो हम लोग को फूड मिलता है वो होता है कॉम्प्लेक्स फॉर्म में, ठीक है। जो भी फूड होता है, फूड आइटम, वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है। अगर इसको अगर बॉडी को अगर एनर्जी रिलीज करना है तो उसको क्या करना होगा, सिंपलर फॉर्म में हम लोग को ब्रेक डाउन करना होगा, ठीक है, सिंपलर फॉर्म में ब्रेक डाउन करना होगा। तो इसी प्रोसेस को कहते हैं हम लोग डाइजेशन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बताया जाएगा जो भी फूड हम लोग का होता है वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होता है, इसको सिंपलर फॉर्म में जो ब्रेक डाउन करने का प्रोसेस होता है, the breakdown of complex component of food into simpler substance is called digestion. इसको क्या कहते हैं हम लोग, डाइजेशन, ठीक है। अब देखिए खाना लेने का अलग-अलग तरीका, different ways of taking food. तो देखिए अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के लिए क्या होता है, अलग-अलग ले-, खाना लेने का तरीका होता है। जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है जो बीज होता है और हमिंग बर्ड्स, हम लोग सक करता है नेक्टर को, नेक्टर मतलब स्वीट जूस, ठीक है, स्वीट जूस जो प्लांट्स फ्लावर सब में रहता है उसको बोला जा रहा है। और plants and infant of human, जो ह्यूमन बीइंग का जो बच्चा होता है या फिर बहुत सारे एनिमल्स, वो अपनी मम्मी का मिल्क पे अपने आप को फीड करता है। इसी टाइप से स्नैक्स लाइक पाइथन, ये क्या करता है, निगल लेता है, स्वेलो मतलब निगल लेना। एनिमल्स दे प्रे अपॉन, जो भी एनिमल को वो खाता है उसको निगल लेता है। सम एक्वेटिक एनिमल्स क्या करता है, जो पानी का जो जानवर एनिमल सब रहता है, लोग जो भी फूड आइटम फ्लोट करता रहता है वाटर में, उसको क्या करता है, कंज्यूम करता है। ये सब बात इसमें बताया गया है। फिर आपको एक्टिविटी दिया गया है, इसमें क्या है, इसमें अलग-अलग ऑर्गेनिज्म का लिस्ट है, किस टाइप का वो खाना खाता है और वो, आ, काइंड ऑफ फूड और उसका मोड ऑफ फीडिंग इसमें आपको बताना है, ठीक है।
चबा के खाता है, निगल के खाता है, ठीक है। तो हम लोग का डाइजेशन इन ह्यूमन इसके बाद पढ़ना है, ठीक है। तो इससे पहले कुछ स्टार फिश के बारे में फैक्ट बताया जा रहा है कि स्टार फिश क्या होता है, आ, कैसे अपने आप को फीड करता है, क्या चीज़ को खाता है। तो वो feed on animals covered by hard shell. तो वैसे एनिमल को खाता है जो कि एक हार्ड सेल से कवर्ड रहता है, जो हार्ड सेल का नाम है कैल्शियम कार्बोनेट। तो वो क्या करता है, after opening the shell the star fish pops out the stomach. सबसे पहले वो सेल को ओपन करता है, ठीक है, और उसका जो अंदर में जो सॉफ्ट पार्ट रहता है उसको क्या करता है, निगल लेता है और डाइजेस्ट करता है। ये बात बताया जा रहा है स्टार फिश के बारे में। अब देखिए सबसे पहला है हम लोग का डाइजेशन इन ह्यूमन, ठीक है, डाइजेशन इन ह्यूमन। तो हम लोग क्या होता है, हम लोग खाना सबसे पहले लेते हैं अपना माउथ से, ठीक है, फिर उसको वो आगे जाता है एसोफेगस में। यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले माउथ या फिर बक्कल कैविटी से फूड को लेते हैं। यहाँ भी डाइजेशन होता है, यहाँ पे सलाइवा वगैरह सिक्रेट होता है, ये सब पढ़ाया जाएगा आपको अभी। फिर ये नेक्स्ट स्टेज में जाता है एसोफेगस में, या फिर इसको फूड पाइप कहते हैं। इससे जाता है फिर पेट में, ठीक है, पेट से स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन, फिर बाहर में एनस के थ्रू रेक्टम और एनस होते हुए बाहर निकल जाता है। तो ये जो कंप्लीट पाथ है, ठीक है, जहाँ पे फूड मुंह से लेके एनस तक जो ट्रेवल कर रहा है, ये कंप्लीट पाथ को एलिमेंट्री कैनाल कहा जाता है, ठीक है, एलिमेंट्री कैनाल। तो जो ये एलिमेंट्री कैनाल है इसको अलग अलग कंपार्टमेंट में बांट दिया गया है। पहला है बक्कल कैविटी, दूसरा है फूड पाइप या फिर एसोफेगस, तीसरा है स्टोमक, उसके बाद खाना जाएगा हम लोग का स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर लार्ज इंटेस्टाइन में, और लास्ट में एंड हो जाएगा रेक्टम से होते हुए एनस में, ठीक है। ये कंपार्टमेंट में बांटा गया है। तो हम लोग एक एक करके सबके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए स्टोमक और स्मॉल इंटेस्टाइन का इनर वॉल में क्या होता है, कुछ कुछ ऑर्गन सब और ग्लैंड सब रहता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, आ, बहुत सारा डाइजेस्टिव जूस सिक्रेट करता है। जैसे कि यहाँ पे क्या क्या है, सलाइवरी ग्लैंड है, मुंह में होता है, ठीक है, लीवर और पेनक्रियाज पेट से जैसे ही निकलता है, ठीक है, तो उसका जूस यहाँ पे सिक्रेट होता है। इन लोग क्या करता है, डाइजेस्टिव जूस जो है कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपलर में ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है, substance of food into simpler ones. Digestive tract and associated glands together constitute digestive system. तो देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है, जो डाइजेस्टिव का रास्ता है, ठीक है, और उससे एसोसिएटेड जितना भी ग्लैंड है लोग सब मिल के क्या बनाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम। तो डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। सबसे पहला है हम लोग का माउथ या फिर इसी को कहते हैं बक्कल कैविटी, ठीक है। तो फूड सबसे पहले हम लोग कहाँ से लेते हैं, माउथ से, ठीक है। और ये जो खाना लेने का प्रोसेस है इसको इंजेशन कहा जाता है, इंजेशन। यहाँ पे देखिए by body is called ingestion, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, खाना को चबाते हैं, चबाते हैं विद the help of दांत, ठीक है, टीथ। टीथ क्या करता है, फूड को छोटा छोटा पार्ट में तोड़ देता है। अब देखिए टीथ के बारे में अभी हम लोग को पहले पढ़ लेना है, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे कि कैसे डाइजेशन हो रहा है। टीथ तो टोटल हम लोग का थर्टी टू टीथ होता है, ठीक है, एक एडल्ट मैन या वुमेन में थर्टी टू होता है। तो उसमें से देखिए ये थर्टी टू टीथ है, दो पार्ट में डिवाइडेड है, रहता है, सोलह अपर जो में और सिक्सटीन लोअर जो में, ठीक है। अब इसमें देखिए दांत को टोटल चार पार्ट में बांटा गया है। एक है इंसीजर। इंसीजर क्या होता है, इंसीजर का यूज हम लोग करते हैं बाइटिंग के लिए, ठीक है, जो फ्लैट फ्लैट दांत आगे साइड रहता है, तो टोटल चार इंसीजर रहता है लोअर जो में और अपर जो में चार। तो इंसीजर क्या हो गया, चार संख्या में चार, चार हो गया हम लोग का इंसीजर, इंसीजर चार। इसके बाद हम लोग का होता है केनाइन। केनाइन क्या होता है, टीयरिंग के लिए यूज़ करते हैं, जो इंसीजर के जस्ट बगल में जो होता है। तो अपर जो और लोअर जो में दो दो होता है, तो टोटल हो गया चार केनाइन, ठीक है। और ये इंसीजन चार सिर्फ लोअर जो में है, तो टोटल हो जाएगा चार प्लस चार, ठीक है, टोटल आठ हो जाएगा। और प्रीमोलर उसके बाद का जो दो दो दांत होता है, कहने का मतलब चार हो गया लोअर जो में और चार हो गया अपर जो में, तो ये टोटल ये आठ होता है, चार प्लस चार, ठीक है। और जो लास्ट का जो तीन दांत होता है इसको मोलर कहते हैं। मोलर टोटल छः प्लस छः टोटल ट्वेल्व टीथ होता है, ठीक है, सिक्स प्लस सिक्स। तो अगर आप सबको ऐड कीजिएगा तो आपको मिलेगा थर्टी टू, ठीक है। ऐड करके देख लीजिए, छः सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और एट हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी और फोर ट्वेंटी फोर और एट हो जाएगा थर्टी टू, ठीक है। तो इन यही आपका दांत का अरेंजमेंट बताया गया है, ठीक है। और इसमें मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ के बारे में बताया गया है। जो पहला दांत हम लोग को मिलता है वो मिल्क टीथ रहता है, उसके बाद परमानेंट टीथ जो होता है वही हम लोग के जीवन भर रहता है। ये सब जानकारी इसमें दिया गया है। अब देखिए इसमें कुछ एक्टिविटी है, इसमें कौन सा दांत का क्या चीज़ में यूज करते हैं, ये सब कुछ कॉन्सेप्ट है। तो देखिए अब फूड का डाइजेशन अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो जो हम लोग का फूड है माउथ में सबसे पहले गया, ठीक है। तो माउथ में क्या होता है, सलाइवा नाम का एक एंजाइम्स सलाइवा होता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, स्टार्च को शुगर में चेंज करता है, ठीक है। स्टार्च क्या है, एक फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। स्टार्च को कन्वर्ट करता है शुगर में, ठीक है, starch into sugar. The tongue is fleshy. अब देखिए जीभ क्या है, जीभ का भी यहाँ पे फंक्शन बता रहा है। जीभ एक फ्लेसी मांस टाइप का एक मस्कुलर ऑर्गन है जो कि नीचे फ्लोर में अटैच रहता है बकल कैविटी में, मुंह में, ठीक है। It is free at point.
एक आगे में क्या होता है, पूरा फ्री होता है और ये ऑल डायरेक्शन में मूव करता है। और इसका बहुत सारा काम है। सबसे पहले हम लोग इससे बातचीत करते हैं जीभ का हेल्प से, ठीक है। और ये क्या करता है, सलाइवा को मिक्स करने में हेल्प करता है, ठीक है। इसके बाद देखिए chewing and helps in swallowing the food को निगलने में भी हेल्प करता है। और फूड का जो टेस्ट है उसको भी हम लोग का जीभ ही बताता है। इसके लिए क्या होता है, टेस्ट बड होता है बहुत सारा जीभ में, जो कि इसको डिटेक्ट करता है। अब देखिए एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है बच्चा लोग में, क्या करता है, क्या होता है कि बच्चा लोग आ, खा, खाना वगैरह खाता है, रात में ब्रश नहीं करता है या फिर कुल्ला भी नहीं करेगा और ऐसे ही सो जाएगा। तो उससे क्या होगा, दांत में हम लोग का फूड पार्टिकल रह जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब इस पर एक्ट करता है जो दांत के आसपास रहता है, तो इसको डाइजेस्ट करता है और एक एसिड यहाँ पे रिलीज कर देता है। अब एसिड से क्या होता है, ये जो हम लोग का दांत है वो गलने लगता है, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, खाली जगह बन जाता है, जिसको हम लोग कहते हैं कैविटी कहते हैं, कैविटी, ठीक है। कैविटी जो होता है वो खाली जगह होता है, ठीक है। तो यही सब कहानी है। तो इसके लिए, इससे बचने के लिए क्या है, हम लोग को डेली ब्रश करना चाहिए दो बार, ठीक है। और हमेशा खाना खाने के बाद कुल्ला करना चाहिए, ये सब बात बताया जा रहा है। तो दांत में क्या होता है, अलग अलग टाइप का टेस्ट बड होता है जो अलग अलग टेस्ट को यहाँ पे बताता है। तो देखिए अब खाना हम लोग का मुंह से चला गया है फूड पाइप में, ठीक है। खाना चला गया कहाँ, फूड पाइप, या फिर इसी को कहते हैं एसोफेगस। तो एसोफेगस में क्या होता है, जो फूड हम लोग का होता है लगातार आ, उसका वॉल उसको क्या करता है, पुश करता है, ठीक है, विद the help of एक मसल्स के हेल्प से, जिसको स्प्रिंक्टर मसल्स कहते हैं। तो देखिए food pipe runs along the neck. Food pipe कहाँ से कहाँ तक रन करता है, नेक से and the chest. Food is push down by movements of wall of the food pipe. Food को मूव, हम लोग का जो फूड है वो लगातार कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन से क्या होता है, इंटर करता है। तो देखिए इसमें बताएगा food food is pushed down by movements of wall. जो फूड पाइप का जो वॉल होता है वो क्या करता है, उसको मूव कराता है, प्रेस करता है, जैसे समझना समझिए। Throughout the alimentary canal and pushed on food downward. तो फूड को पुश किया जाता है, ठीक है, by rhythmic contraction and relaxation. ये आप पढ़िएगा आने वाले क्लासेस में भी। At times the food is not accepted by stomach. और जिस टाइम फूड को एक्सेप्ट नहीं करता है पेट, वो तो वो वोमिटिंग के रूप में क्या करता है, बाहर निकाल देता है। तो फूड अब हम लोग का क्या हो गया, फूड पाइप से चला गया स्टोमक में, ठीक है। अब देखिए स्टोमक क्या है, एक जे शेप का बड़ा सा वॉल स्ट्रक्चर है, ठीक है। और ये वाइडेस्ट पार्ट है एलिमेंट्री कैनाल का, याद रखिएगा, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल का क्या है, वाइडेस्ट पार्ट है। ये फूड कहाँ से रिसीव करता है, फूड पाइप से, ठीक है। It receives food from food pipe at one end, और दूसरे एंड में क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन से ये कनेक्टेड रहता है। मतलब फूड जो है स्टोमक के बाद जाएगा हम लोग का स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब देखिए स्मॉल फूड जो है हम लोग का स्टोमक में है, स्टोमक का जो इनर वॉल होता है उसमें म्यूकस होता है, ठीक है, और वो सिक्रेट करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कुछ डाइजेस्टिव जूस, ठीक है। तो म्यूकस क्या करता है, म्यूकस का काम होता है प्रोटेक्ट करना, ठीक है, पेट को। जैसे कि एसिड अगर रिलीज होगा पेट में तो क्या होगा, पेट का जो लेयर है उसको डैमेज कर देगा। तो पहला काम म्यूकस का है प्रोटेक्ट करना। और एसिड का जो फंक्शन है वो है पहला काम बैक्टीरिया जो फूड में के साथ इंटर कर जाता है उसको मारना, ठीक है। और जब बैक्टीरिया मर जाएगा तो वो क्या करता है, एसिड मीडियम को एसिडिक बना देता है, जिससे कि फूड का एब्जॉर्प्शन क्या होता है, आसानी से हो जाता है, ठीक है। आ, मतलब डाइजेस्टिव जूस एक्ट कर जाता है, यही बात बता रहा है। The digestive juice break down, अब डाइजेस्टिव जूस क्या करता है, इसमें प्रोटीन को सिंपलर फॉर्म में तोड़ता है। हम आपको बताएं भी है कोई भी फूड आइटम क्या करना होगा, डाइजेस्ट करने के लिए सिंपलर फॉर्म में तोड़ना होगा। तो प्रोटीन का जो सिंपलर फॉर्म होता है वो होता है एमिनो एसिड, याद रखिएगा एमिनो एसिड, ठीक है। आगे इसे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, आगे दिया हुआ होगा। अब देखिए नेक्स्ट है हम लोग का स्मॉल इंटेस्टाइन। अब फूड हम लोग का क्या हो गया, माउथ से निकला, स्टोमक से निकला और स्मॉल इंटेस्टाइन में चला गया। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है, एक हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर है जो कि लगभग साढ़े सात मीटर का होता है, ठीक है। ये फूड रिसीव करता, ये फूड तो रिसीव करेगा पेट से ही, इसके अलावा ये क्या करता है, कुछ कुछ डाइजेस्टिव जूस को रिसीव करता है, कहाँ कहाँ से देखिए, लीवर से और पेनक्रियाज से, ठीक है। Its wall also secrete juice, इसका जो वॉल है वो भी कुछ जूस सिक्रेट करता है, ठीक है। लीवर, लीवर एक रेडिश ब्राउन ग्लैंड है, ठीक है। अब लीवर और पेनक्रियाज के बारे में बताया जा रहा है। लीवर एक रेडिश ब्राउन कलर का ग्लैंड है जो कि अपर पार्ट ऑफ एब्डोमेन में सिचुएटेड है, मतलब छाती के थोड़ा सा नीचे वाला जो पार्ट है उसको एब्डोमेन कहा जाता है, उसका अपर पार्ट में राइट साइड में सिचुएटेड है। और ये लार्जेस्ट ग्लैंड है। कौन लार्जेस्ट ग्लैंड है? लीवर, ठीक है, याद रखिएगा, liver is the largest gland. ये क्या सिक्रेट करता है? बाइल जूस, ठीक है। बाइल जूस जो कि स्टोर रहता है एक बैग में जिसको कहते हैं गोल ब्लाडर। गोल ब्लाडर में बाइल जूस स्टोर रहता है, ठीक है। बाइल जूस का काम क्या है? डाइजेशन ऑफ फैट, फैट को डाइजेस्ट करने का काम है बाइल जूस का, ठीक है। अब नेक्स्ट है पेनक्रियाज। पेनक्रियाज एक क्रीम कलर का ग्लैंड है, ठीक है, बड़ा सा, ठीक है। वो जस्ट बिलो स्टोमक, पेट के जस्ट नीचे रहता है, ठीक है। और ये प्रोड्यूस करता है पेनक्रियाटिक जूस, ठीक है। पेनक्रियाटिक जूस क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट को, फैट को और प्रोटीन को सिंपलर फॉर्म में तोड़ता है। तो कार्बोहाइड्रेट चेंज होगा आपका सिंपलर शुगर में, ठीक है, फैट होगा फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में, और प्रोटीन चेंज होगा एमिनो एसिड में, याद रखना है ये सब।
तो ये डिस्कवरी बताया जा रहा है कि कैसे फूड डाइजेस्ट होता है, इसका कुछ कहानी है। इसका छेद हो गया था पेट में तो वो देख रहा था कि इससे कुछ जूस वगैरह सिक्रेट हो रहा है। यही सब कहानी इसमें बताया गया है, पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा। अब देखिए, जो हम लोग का जो पार्सली डाइजेस्टेड फूड है, ठीक है, वो lower part of small intestine में पहुँच जाता है, जहाँ पे intestinal juice complete the digestion, जहाँ पे फूड का डाइजेशन हो जाता है, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट, देखिए फूड में क्या क्या चीज़ क्या चीज़ में टूटता है वो यहाँ पे बताया गया है, इसको इंपॉर्टेंट समझिएगा। कार्बोहाइड्रेट ब्रेकडाउन होता है सिंपलर शुगर में, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट ब्रेकडाउन होता है सिंपलर शुगर, जिसको ग्लूकोज भी कहा जाता है, ठीक है। और फैट होता है फैटी एसिड या फिर ग्लिसरॉल में, ठीक है। और प्रोटीन होता है अमीनो एसिड में, ठीक है। ये सिंपलर फॉर्म है कॉम्प्लेक्स फूड का, ठीक है। अब देखिए absorption in small intestine, absorption क्या होता है इसके बारे में सबसे पहले समझिए। जो भी फूड हम लोग का ब्रेकडाउन हुआ, ठीक है, वो पास होगा कहाँ पे, ब्लड वेसल में, ठीक है, और उसके थ्रू क्या होगा, एक एक सेल तक जाएगा। इसी प्रोसेस को कहते हैं एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन है फूड को ब्लड वेसल्स तक पहुंचाने का जो प्रोसेस है। The process the digested food passes into the blood vessels in the wall of intestine. Intestine के वॉल से क्या हो रहा है, ब्लड वेसल्स तक जो पास होने का जो प्रोसेस है इसको कहते हैं एब्जॉर्प्शन, ठीक है। अब एब्जॉर्प्शन के लिए क्या होता है, हम लोग का जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है उसका इनर वॉल में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन कहने का मतलब जैसे कि ये हम लोग का इंटेस्टाइन है, सॉरी सॉरी ये हम लोग का इंटेस्टाइन है, इसमें इसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन कहने का मतलब उठा उठा वो टाइप का कुछ स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है, जो कि सरफेस एरिया को बढ़ाता है, जिससे क्या होता है एब्जॉर्प्शन आसानी से होता है। यही बात बताया जा रहा है। इसको कहते हैं विल्ली, ठीक है। फिंगर लाइक जो आउटग्रोथ निकला हुआ रहता है इसको कहते हैं विल्ली। विल्ली का काम क्या होता है, ये सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है, ठीक है, of the digested food. Each villus has a network of thin small blood vessel. और ये विल्ली क्या में क्या होता है कि छोटा छोटा नेटवर्क होता है ब्लड वेसल्स का, पतला पतला, जो कि एब्जॉर्ब फूड को क्या करता है, ब्लड वेसल ब्लड वेसल्स तक पहुंचाता है, ठीक है। The surface of the villi has absorbs Villi absorbs the digested food materials. The absorbed substance are transported via blood vessels to the different organs of the body. तो फूड जब एब्जॉर्ब हो गया तो वो क्या होगा, ब्लड वेसल्स के थ्रू एक एक सेल तक जाएगा, फिर सेल में ऑक्सीजन फूड सब मिल के कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी रिलीज करता है। ये सब सिंपलर प्रोसेस है, ठीक है। अब देखिए जो फूड आइटम, अब इसमें एक प्रोसेस के बारे में बताया जा रहा है, एसिमिलेशन, ठीक है। एसिमिलेशन क्या है, एनर्जी रिलीज करने का प्रोसेस है, ठीक है। यहाँ पे बताया जाएगा जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस, देखिए यहाँ से है the absorb food, जो भी हम लोग का फूड एब्जॉर्ब हुआ वो ट्रांसपोर्ट हुआ ब्लड वेसल्स के थ्रू, ठीक है, of the body where they are use to build complex substance such as the protein required for the body. तो उसका हेल्प से क्या होता है, प्रोटीन बनता है, और इस प्रोसेस को क्या करते हैं, एसिमिलेशन, ठीक है। अब देखिए glucose breaks down with the help of oxygen into carbon and water and energy is release. The food that remains undigested and unabsorbed enter the large intestine. तो जो भी खाना पीना बच जाता है वो आता है हम लोग का लार्ज इंटेस्टाइन में। अब लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, सिर्फ दो कंपोनेंट का एब्जॉर्प्शन होता है, इसमें बताएगा सॉल्ट और वाटर। देखिए कहीं पे लिखा हुआ होगा, its function is to absorb water and salt from the undigested food, ठीक है। ये लगभग डेढ़ मीटर का होता है, ठीक है, और ये वाइडर होता है और छोटा छोटा पार्ट होता है, वही बता रहा है। रिमेनिंग जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो रेक्टम के थ्रू क्या होता है, सेमी सॉलिड फेसेस के रूप में, मतलब आधा सॉलिड आधा लिक्विड के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। और इसी प्रोसेस को कहते हैं इजीशन। जो खाना निकालने का जो प्रोसेस है इसको क्या कहते हैं, जो बच गया मटेरियल उसको निकालने का प्रोसेस है इजीशन, ठीक है। अब देखिए digestion in grass eating animals, कहने का मतलब जो घास खाने वाला जो जानवर है उसमें कैसे डाइजेशन होता है। तो आप देखे होंगे कि जो घा गाय है जब उसको घास मिलता है वो लगातार वो चबा के निगल लेता है, ठीक है। तो निगल के क्या करता है, वो एक पेट में रखता है जिसको र्यूमेन कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है, र्यूमेन। उससे क्या होता है, फिर वो जो पार्सली डाइजेस्टेड फूड है उसको फिर वापस लाता है और फिर से चबाता है। तो वो जो चबा पार्स पार्सली जो डाइजेस्टेड फूड है उसको कड कहा जा रहा है। जो र्यूमेन में जो फूड को रखता है ना उसको कड कहते हैं। फिर उसको क्या करता है, कड फिर वापस माउथ में आता है छोटा छोटा लम्स में, ठीक है, छोटा छोटा बॉल के फॉर्म में, ठीक है। फिर क्या होता है, एंड एनिमल्स यूज it. और ये जो चमाने का जो प्रोसेस है इसको कहते हैं रूमिनेशन, ठीक है, वापस ला के। और इस टाइप का एनिमल्स को रूमिनांट्स कहा जाता है, ठीक है। तो ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि जो घास वगैरह है, ठीक है, आप कभी सोचे होंगे कि हम लोग घास क्यों नहीं खाते हैं, तो इसका एक एक ही रीज़न है, जो जो कि घास में एक कंपोनेंट पाया जाता है जो कि एक सेल्यूलोज, ठीक है, घास का सेल में सेल्यूलोज क्या होता है कि हम लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो सेलुलोज क्या है, एक स्पेशल टाइप का कार्बोहाइड्रेट है। तो रूमिनांट्स जैसे कि होता है केटल, डियर, ये सब, इसमें क्या होता है, एक स्पेशल टाइप का बैक्टीरिया होता है जो कि इसको डाइजेस्ट करता है, ठीक है। यहाँ पे बताया जाएगा, हाँ, बैक्टीरिया प्रेजेंट इन रूमेन, तो उन लोग का पेट में क्या होता है, बैक्टीरिया होता है जो कि इसको क्या करता है, डाइजेस्ट करता है, जो कि हम लोग का में नहीं पाया जाता है, इसीलिए हम लोग घास को डायरेक्ट नहीं खाते हैं, कोई भी खाना को पका के खाते हैं। पकाते हैं तो हम लोग का सेलुलोज क्या होता है, ब्रेक डाउन कर जाता है, ठीक है, तब हम लोग उसका कार्बोहाइड्रेट को ले पाते हैं। Many animals including humans can not digest cellulose, देखिए बताया जा रहा है हम लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। अब देखिए कुछ दूसरा टाइप का डाइजेशन होता है जो कि घास खाने वाला जानवर है, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है हॉर्स और रेबिट, ठीक है। इसके पास क्या होता है, बड़ा सा सेक बैग लाइक स्ट्रक्चर है जिसको कहते हैं सीजियम, ठीक है। वो एसोफेगस और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में रहता है, मतलब पेट के जगह में ही इसका नाम दिया गया है सीजियम टाइप का, ठीक है। जो सेलुलोज होता है इसी में डाइजेस्ट होता है और उसमें भी कुछ बैक्टीरिया होता है, ठीक है, which are not present in humans, जो कि ह्यूमंस में प्रेजेंट नहीं होता है, इसलिए ह्यूमंस लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। But there are many organisms which do not have mouth and, अब देखिए अब हम लोग के पास क्या है, बहुत सारा छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी है, ठीक है, इसके पास मुंह वगैरह भी नहीं है, तो इतना कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव सिस्टम भी नहीं रहता है, ठीक है। तो उन लोग में कैसे खाना पीना होता है ये हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो छोटा ऑर्गेनिज्म में इसमें सबसे पहले अमीबा के बारे में बताया गया। तो अमीबा क्या होता है, अमीबा एक माइक्रोस्कोपिक मतलब बहुत छोटा एक सिंगल सेल का ऑर्गेनिज्म है जो कि पॉन्ड वाटर में पाया जाता है, ठीक है। अमीबा में क्या होता है, अमीबा है सेल मेम्ब्रेन। अमीबा जैसे कि आप लोग सेल का स्ट्रक्चर अगर पढ़े होंगे तो सेल का आउटर जो पार्ट होता है उसको सेल मेम्ब्रेन कहा जाता है। सेल मेम्ब्रेन होता है राउंडेड और डेंस न्यूक्लियस, बीच में क्या होता है न्यूक्लियस, और ये जो न्यूक्लियस और सेल मेम्ब्रेन के बीच का जो पार्ट है इसको कहा जाता है साइटोप्लाज्म, ठीक है। And many bubble like vacuole, cytoplasm में भी क्या होता है, खाली खाली जगह होता है जिसको वैक्यूल कहा जाता है, ठीक है। इन द साइटोप्लाज्म, देखिए वही बात बता रहा है। अमीबा का कोई फिक्स शेप नहीं होता है, उस शेप को चेंज करने करते रहता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो निकालता है फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, अंगुली के जैसा मतलब अपना बॉडी को निकाल देता है, इसको सूडोपोडिया कहते हैं। सूडोपोडिया मतलब वो फॉल्स फीट, ठीक है, फॉल्स फीट मतलब झूठा हाथ, ठीक है। For movement and capture food, food को पकड़ने के लिए वैसा करता है, ठीक है। तो जैसे ही फूड यहाँ पे आ गया, इसको अपना फॉल्स फीट को निकालेगा, फिर क्या करेगा, इसको वैक्यूल में कैप्चर कर लेगा, फिर यहाँ पे बहुत सारा डाइजेस्टिव एंजाइम सब एक्ट करेगा और जो बचा हुआ खाना है उसको फिर से बाहर निकाल देगा। ऐसे इसमें बताया गया है। यही सब बात इधर नेक्स्ट पेज में भी होगा, देखिए पढ़ के। Amoeba feeds on some microscopic organisms when it senses food. तो अमीबा क्या होता है, जो भी आ, पानी में जो फूड आइटम होता है उसी में फीड करता है। तो जब वो उस फूड को सेंस करता है, वो अपना सूडोपोडिया को क्या करेगा, निकाल लेगा फूड को और पूरा कवर कर देगा और उसको कैप्चर कर लेगा और उसको ले जाएगा फूड वैक्यूल में, ठीक है। खाली जगह को फूड वैक्यूल बोला जा रहा है। और उसमें डाइजेस्टिव जूस एक्ट करेगा और उसको डाइजेस्ट करेगा, सिंपलर सब्सटेंस में तोड़ेगा, ठीक है, और एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, ठीक है।
The absorb substance are use for growth, यही एब्जॉर्ब सब्सटेंस से पूरा अपना ग्रोथ मेंटेनेंस का काम अमीबा करता है, ठीक है। अनडाइजेस्टेड फूड को फिर बाहर निकाल लिया जाता है, यही है या सिंपलर ऑर्गेनिज्म में प्रोसेस बताया जा रहा है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर ख़त्म हो गया है। उम्मीद है सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ होगा। आ, मात्र चौबीस मिनट का वीडियो है, अच्छे से उम्मीद है कि अच्छे से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.